नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 12 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है। तिथि आज की एकादशी है, सुबह छह बज के तैंतीस मिनट तक। आगे फिर द्वादशी तिथि आ जाएगी। और आज का वार है शनिवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो आद्रा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा। योग हर्षण है दोपहर बाद तीन बज के इक्कीस मिनट तक, आगे वज्र योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है, जहां तीन बज के इक्कीस मिनट तक दोपहर तक बहुत अच्छा दिन है। आगे का दिन खरीदारी करने के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। करण कौलव है शाम सात बज के पच्चीस मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के छप्पन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के सात मिनट का है। आज का राहु काल सुबह नौ से साढ़े दस बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजित मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के पांच मिनट से दोपहर बारह बज के अट्ठावन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, हालांकि सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे, फिर भी रोजाना इन्हें समझिए और सूझबूझ से टाल दीजिए। आज के मुहूर्त थे जो कि बहुत ही दुष्ट मुहूर्त रहा करते हैं, वो है पांच बज के छप्पन मिनट सुबह, छह बज के उनचास मिनट, छह बज के पचास मिनट और सात बज के इकतालीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो उसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा या उड़द के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये करें आप, यानी उड़द के जो दाने खाएंगे या जो अदरक का टुकड़ा खाएंगे, उस दौरान भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। ऐसा करेंगे तो ये दिशाशूल आपको बिल्कुल परेशान नहीं करेगा, यात्रा बहुत अच्छी रहेगी। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के पैंतीस मिनट से सुबह नौ बजे तक, फिर दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट से शाम पांच बज के पच्चीस मिनट तक, फिर शाम सात बज के दस मिनट से आठ बज के पच्चीस मिनट तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। तो अच्छे एफर्ट्स जब आप करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए कीजिएगा, सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, यानी चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को अपने अति आत्मविश्वास पर आज रखना है नियंत्रण। ऐसे ही जो वृष राशि वाले हैं उनको मिलेगा बड़ा धन लाभ का अवसर, कहीं से कोई अच्छा आर्थिक लाभ मिल सकता है। और मिथुन राशि वाले आज पूरा दिन रहेंगे डबल माइंडेड, समझ नहीं आएगा क्या करना है। और कर्क राशि वाले किसी प्रकार के बड़े नुकसान से हो सकते हैं विचलित। वहीं सिंह राशि वालों को अचानक धन लाभ की स्थिति बनती हुई दिख रही है। और कन्या राशि वाले अपने करियर में बढ़ेंगे आगे, विशेष करके वो लोग जो अकाउंट से, फाइनेंस से जुड़े हुए हैं।
तुला राशि वाले भाग्य में आ रहे अवसरों का लाभ उठाते हुए दिखेंगे। वहीं वृश्चिक राशि वाले आज वाहन चलाने में बढ़ते सावधानी। और धनु राशि वाले पार्टनरशिप के व्यवसाय में पाएंगे सफलता और सामंजस्य। वहीं मकर राशि वालों को पैसे का लेन देन आज शत्रुता की ओर आगे ले जा सकता है, तो किसी को पैसे दें सोच समझ के दें। कुंभ राशि वाले जो छात्र छात्राएं वो किसी प्रकार के कोचिंग संस्थान में पाएंगे नई दिशा। वहीं मीन राशि वाले आज धैर्य बनाए रखें, किसी की बातें आपको बहुत बुरी लग सकती है, ठेस लग सकती है। तो दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर लाते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, बाहरी आवरण का प्रयोग सदैव से भीतर की वास्तविकता को छुपाने के लिए होता है। अंदर से व्यक्ति कुछ और होता है, बाहर से कुछ और होता है। और व्यक्ति अच्छे वस्त्र, आभूषण, श्रृंगार धारण ही इसीलिए करता है कि वो ऐसा दिखने लगे जैसा कि वो वास्तव में है नहीं। तो ऐसे में किसी के बाह्य आवरण या बनावटी आचरण से उस व्यक्ति के प्रति अपनी धारणा नहीं बनानी चाहिए और किसी पर भी अति विश्वास करने से हमेशा बचना चाहिए, और ऐसा हर एक परिस्थिति में कीजिए। इस पर गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसी देखी सुबेशु भूले ही मूढ़ न चतुर नर, सुंदर के के ही पेखु बचन सुधासम असन अही। यानी कि सुंदर वेश, बाह्य आडंबर देखकर न सिर्फ मूर्ख बल्कि चतुर मनुष्य भी धोखा खा जाते हैं। जैसे मोर को ही देखिए कि उसका वचन और रूप इतना सुंदर है, लेकिन उसका जो आहार है वो तो विषधर सर्प यानी सांप ऐसा जिसमें जहर हो, ऐसा ही उसका आहार है। इसलिए रूप और वेश और बनावटी बातों से किसी का आकलन बिल्कुल ना करें, अपने विवेक को जागृत रखें, सूझबूझ से सोच समझकर किसी से व्यवहार आगे बढ़ाएं। तो ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान आपको देंगे और जिन्हें करके असफलता को, अड़चनों को बहुत पीछे छोड़ते हुए जीवन में आप सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप लोग माता लक्ष्मी जी के मंदिर में जाएं, वहां श्रृंगार सामग्री अर्पित करें। साथ ही भगवान शिव जी पर मीठे दही फलों के रस से अभिषेक करें और फिर कीकर के पत्ते शिवलिंग पर अर्पित करें। साथ ही आज शाम किया गया किष्किंधा कांड और सुंदर कांड का जो पाठ है वो आपके आने वाले वर्ष को बहुत ही सुंदर बना देगा। हनुमान जी की, शिव जी की अमोघ कृपा आप पे होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। ऐसे ही दर्शकों, जब आपको किसी साक्षात्कार में जाने पर भय लगता हो या स्टेज फियर रहता हो या फिर मुकदमे में आपको लगता है कि आप सही हैं फिर भी आपका पक्ष लगातार कमजोर पड़ता जा रहा है, या फिर ऐसा होता हो कि आप किसी विरोधी का सामना करने में घबरा जाते हो, तो ऐसी किसी भी स्थिति में नित्य भगवान श्री राम का पंचोपचार से पूजन करें और उनके युद्ध में प्रवृत्त महाकाल स्वरूप का ध्यान करें। जब वो युद्ध में गए थे तो कैसा विकराल महाकाल स्वरूप उन्होंने क्रोध के साथ धारण किया था, उसका ध्यान करें। हृदय से उनसे प्रार्थना करें कि हे प्रभु, मुझे अभय और साहस प्रदान करें और सर्वत्र विजयी बनाएं। फिर इस प्रार्थना के साथ इस विशिष्ट चौपाई की तीन माला का जाप आप 21 दिन तक करें। फिर देखिए चमत्कार कैसे होते हैं। चौपाई ध्यान से समझिएगा, इस प्रकार है। कर सारंग साजी कटी भाता, अरिदल दलन चले रघुनाथा। कर सारंग साजी कटी भाता, अरिदल दलन चले रघुनाथा। 21 दिन 21 दिन कर लीजिए। उसके बाद जब भी आपको किसी ऐसे कार्य जाना हो तो मात्र एक माला का जाप करके भगवान से प्रार्थना करके निकलिए, आपकी कार्य सिद्धि निश्चित रूप से होगी। ऐसे ही दर्शकों, जब विवाह योग्य युवक युवतियों को अच्छे रिश्ते ना मिल रहे हों या फिर विवाह तय होने में अनावश्यक विलंब हो रहा हो, तो ऐसी किसी भी स्थिति में एक छोटा सा प्रयोग करना चाहिए जिससे इस समस्या से आप बाहर आएं। लड़की को चाहिए कि हर सोमवार शिवजी पर एक सेब यानी एप्पल और माता पार्वती पर एक पीला वस्त्र उनको अर्पित कर दें और नमः शिवाय की पांच माला का जाप नित्य करती रहें। ऐसे लड़के को चाहिए कि हर शुक्रवार गौ माता को मीठे चावल खिलाएं और नित्य तीन माला इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र का जाप करना शुरू कर दें। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। क्लीं कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय स्वाहा। फिर से समझते हैं, क्लीं कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय स्वाहा। दर्शकों, बहुत ही जल्दी यानी कुछ दो ढाई तीन महीने बीतते बीतते बहुत ही जल्दी आपका रिश्ता तय हो जाएगा और उचित अपने कुल अनुसार, अपने परिवार अनुसार, अपने स्वभाव अनुसार आपको जीवन साथी की प्राप्ति हो जाएगी। इसमें कोई भी संदेह नहीं है, आप करके देखिए। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी बड़ी बड़ी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक ईशान गुप्ता जी की जयपुर से। 28 जनवरी सन 2000 का इनका जन्म है, चार बज के अट्ठारह मिनट शाम को जयपुर। प्रश्न किया है, डिप्रेशन रहता है, उपाय बताएं। ईशान जी, आपका मिथुन लग्न और तुला राशि है, लग्नेश आपका अस्त है और चंद्रमा शत्रु राशि में बैठे हैं, तो ये बहुत बड़ा कारण है अपने आप में अवसाद का। इसके अलावा राहु केतु की पीड़ा जन्म पत्रिका में स्पष्ट है। आपके सूर्य ग्रहण का अष्टम भाव में होना दर्शा रहा है कि बहुत भारी पितृदोष भी है आपको। तो आप एक तो पितृ शांति करवाइए, बुध के सात गुना जाप करवाइए और एक अच्छा सा पन्ना गले में पहन लीजिए, आपको बहुत जल्दी इन सब समस्याओं से राहत आने लगेगी। साथ साथ आप ध्यान कीजिए, प्राणायाम कीजिए। आज की दूसरी जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक मीना जी की करौली से। 8 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे का इनका जन्म है, दोपहर बारह बज के चौबीस मिनट करौली। प्रश्न किया, विवाह योग कब है, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा?
मीना जी, आपका कुंभ लग्न है, तुला राशि है, गुरु और शुक्र आपकी जन्म पत्रिका में स्वराशि के हैं, तो ये बहुत ही अच्छा योग होता है वैवाहिक जीवन के लिए भी और वैसे भी आपका करियर वाइज भी बहुत अच्छा रहता है। हालांकि मंगल की सिंह राशि में आपकी विवाह भाव में उपस्थिति ये दर्शा रही है कि गुस्सेल जीवन साथी रहेगा, लेकिन वैसे कोई बड़ी समस्या जीवन में कभी नहीं आएगी। आपका जो विवाह योग है वो जनवरी सन 2024 से जनवरी 2025 के बीच में है, जिसमें आपका विवाह हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने किया है इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही एक निवेदन है कि श्रावण मास चल रहा है, वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें, प्रकृति की सेवा करें, क्योंकि ये प्रकृति ही साक्षात भगवती है। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। अगर किसी प्रकार की कोई हर्डल है, किसी प्रकार की कोई परेशानी है, अगर आज हमें कुछ गाइडेंस चाहिए तो उसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं और परमात्मा से जानने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार से हमारे जो हर्डल्स हैं, सिचुएशंस हैं, हम कैसे आसानी से उसे ओवरकम कर सकते हैं। जो हम रीडिंग करते हैं, यदि आप नहीं जानते हैं कि उसमें कौन सा है आपका मूलांक या कौन सी होगी आपकी रीडिंग, तो एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 24 यानी कि 24, तो 2 और 4 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 6, तो 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 12 अगस्त 2023 और आज की तारीख को जब हम जोड़ेंगे 12 को यानी 1 और 2, तो जोड़ आएगा नंबर 3, तो नंबर 3 होगा आज की तारीख का मूलांक, जिसके स्वामी हैं गुरु। Planet Guru is a very powerful planet और कहीं ना कहीं हमारी शिक्षा, हमारी सद्बुद्धि, हमारे को जितना भी, अ, लोग सम्मान देते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें प्लैनेट गुरु के ऊपर डिपेंड करती हैं। और प्लैनेट गुरु की जो स्थिति होती है वो हमारी ज़िंदगी में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है, क्योंकि हमारा करियर भी उसके ऊपर आश्रित होता है काफ़ी अधिक।
तो दोस्तों, आज के हम एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले बात करेंगे एक विशेष प्रश्न की, जो कुछ समय पहले मुझसे पूछा गया, मुझसे कहा गया कि जब भी हम किसी मंदिर में जाते हैं या वहाँ हम कुछ चढ़ाते हैं तो वहाँ से मान लीजिए कि हमें एक प्रसाद स्वरूप अगर माला मिलती है, वहाँ से अगर हमें भेंट स्वरूप चुन्नी मिलती है, तो हम उन चीज़ों का क्या कर सकते हैं, हम कितना घर में इकट्ठा करेंगे। तो सबसे पहले कि जो भी आपको प्रसाद के रूप में मिला है उसे आप अपने हृदय भाव से लगाएं, अपने मस्तक पर लगाएं, क्योंकि परमात्मा जिन्हें प्रेम करते हैं उन्हीं को वो कुछ प्रदान करते हैं। तो आपको क्या करना है कि जो भी आपको वहाँ से भेंट मिलती है, वो जो चिन्ह मिलता है, मान लीजिए अगर आपको दुपट्टा मिला तो देखिए जिस प्रकार से मैंने माँ भगवती का जो मुझे प्रसाद स्वरूप मिला उसको मैंने ग्रहण किया, तो ठीक उसी प्रकार से आप उसका उपयोग कर सकते हैं अपने लिए। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि जैसे पुष्प अगर आपको मिले तो आप उनको क्या करें, सुखा लें और सुखाने के बाद उस पुष्प को आप उसका बिल्कुल उसको चूर्ण की तरह बना लें, पीस लें और घर में आप उसकी धूप बत्ती बनाकर भी आप उस, आप उसका उपयोग कर सकते हैं। या फिर आप अपने घर के जो गार्डन है वहाँ पर आप किसी विशेष जगह पर जहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों के पैर नहीं पड़ते हों, किसी गमले के अंदर आप जो है उसको डाल सकते हैं। इसके अलावा आप अपने घर में उन सभी चीज़ों को एक पोटली स्वरूप बनाकर आप अपने पूजा के स्थान पर भी रख सकते हैं, आप अपने धन के स्थान पर भी रख सकते हैं। ऐसी किसी जगह पर भी आप उन सब चीज़ों को स्थान दें जहां पर कि किसी का भी पैर ना पड़े, किसी प्रकार से वो दूषित ना हो। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 12 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है, माइजर का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर चार, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा भौतिकवाद के प्रति लालच नहीं करना है। अगर किसी प्रकार का धन का कोई मुद्दा है, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई विवाद है, तो आपको वहाँ पर चीज़ों को पकड़ के नहीं रखना है, अपने ईगो को पकड़ के नहीं रखना है, किसी प्रॉपर्टी को, किसी वस्तु को पकड़ के नहीं रखना है, क्योंकि आपकी ग्रोथ केवल एक वस्तु पर आधारित नहीं है। मान लीजिए कि आज आपने लड़ाई झगड़ा करके, आज बहुत ज़्यादा आप चीज़ें आपने करके कुछ हासिल कर भी लिया, तो क्या आप अपने आप से पूछिए क्या ये वो चीज़ें हैं जो वास्तविकता में आपको ग्रोथ दे पा रही हैं? तो कुल मिला के आज का जो दिन है आपको भौतिकता में फंसने से बचना है। अगर हम बात करते हैं आपकी जॉब की, अगर हम बात करते हैं आपके व्यवसाय की, तो आप जो भी कोई कार्य करें सिर्फ लॉजिकल माइंड से ना करें, केवल भौतिक दुनिया को देखते हुए ना करें, बल्कि आप अपनी पर्सनल स्पिरिचुअल ग्रोथ पे भी आज आप काम करें, आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। माइजर नहीं बनना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 12 अगस्त 2023 के लिए।
और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है, प्रोजेक्शन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर सात, और आपको कहा जा रहा है आपके आसपास की जो भी परिस्थिति है, जो भी कुछ घटनाक्रम आज आपके साथ हो रहा है, वो कहीं ना कहीं कार्मिक इफेक्ट आ रहा है। अगर आपको लगता है कि आपके आसपास की परिस्थिति जो है वो आपके अनुरूप नहीं है, अगर आप किसी प्रकार से भी कुछ नेगेटिव महसूस कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको बदलाव खुद के भीतर लाने की जरूरत है, क्योंकि whatever energies you are giving your around वही आपको पलट के मिल रही हैं। तो आपको क्या करना है, आज के दिन आपको खुद के ऊपर काम करना है। आज के दिन आप लोगों के साथ कैसा महसूस करते हैं, आपका व्यवहार लोगों के साथ कैसा है, उस विषय पर भी आपको ध्यान देने की जरूरत है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 12 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, पेशेंस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर सात, और कहा जा रहा है कि आज का दिन कोई विशेष अनुबंध करने का नहीं है। आज का दिन जो है कहीं विशेष जो है पैसे का इन्वेस्टमेंट करने का नहीं है। वित्तीय संबंधी मामलों में सावधानी बरतें और थोड़ा सा आपको शांत रहने की आज जरूरत है। जितना ज़्यादा बेचैन होंगे, जितना ज़्यादा लोगों से एक्सपेक्टेशन लगाएंगे, सोचेंगे कि फटाफट मेरा कार्य हो जाए, अभी तक मेरा कार्य क्यों नहीं हुआ है, तो आपको सही समय का इंतजार करना चाहिए। आज वो सही समय बिल्कुल भी नहीं है, तो आज का जो दिन है वो आपको धैर्य से काम लेने की जरूरत है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 12 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है, प्रोजेक्शन का कार्ड है, कार्ड फिर से रिपीट हुआ है। आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन आपका जो लकी अंक है वो है नंबर सात, और कहीं ना कहीं आपका कार्मिक जो है आज वो बहुत ज़्यादा आपको इम्पैक्ट दे रहा है। तो आपको क्या करना है कि आज आपको शांत रहना है। बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन आपको आज लोगों से नहीं लगानी है, स्पेशली आपके वर्क प्लेस में, खास तौर पर आपके घर परिवार में किसी प्रकार के कलह की स्थिति से आज आपको बचना है। आज आपको लोगों के साथ वैसा ही व्यवहार करना है जैसा कि आप अपने लिए चाहते हैं। तो कुल मिला के वाणी पर नियंत्रण रखें, किसी प्रकार का ईगो में, किसी प्रकार के आवेश में आके आज आपको निर्णय नहीं लेना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 12 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, इनर वॉइस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपके जो गार्डियन एंजल्स हैं, आपकी जो इंट्यूशन पावर है वो बहुत अच्छी रहने वाली है। जो भी आप कोई कार्य कर रहे हैं, मान लीजिए किसी नए व्यक्ति के साथ आप काम करें, किसी के साथ आप नया बिजनेस में पार्टनरशिप करें, कोई नया प्रोजेक्ट आप स्टार्ट कर रहे हैं, तो बहुत सोच समझ के आपको करना है। अगर आप किसी स्थान पे जा रहे हैं, कहीं यात्रा के लिए अगर आपको कोई कह रहा है, तो आप वही करें जो आज आपकी अंतरात्मा गवाही देती है, जो आपकी अंतरात्मा की आवाज़ है। अगर आपको लगता है कि आज आपको वो कार्य करना चाहिए जो आपसे कहा जा रहा है, तो बिल्कुल आप आगे बढ़िए, अन्यथा आज के दिन आपको अपनी अंतरात्मा की बात सुननी है।
दूसरों पर आज आपको बिल्कुल भी आश्रित नहीं रहना है, किसी प्रकार का कोई निर्णय लेना है, विशेष तौर पे किसी नए प्रोजेक्ट में आपको साइन करना है, कुछ नई खरीद फरोख्त करनी है, तो बिल्कुल भी दूसरों के भरोसे ना करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 12 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, चेंज का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर एक, और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन बदलाव का है, आपकी जिंदगी में एक बड़ा परिवर्तन आ रहा है, your life is going to change. और आज ये जो बड़ा परिवर्तन है ये आ, किसी भी प्रकार का हो सकता है। हो सकता है कि इस वक्त आपको जो है थोड़ा सा अनईजी फील हो, आप बेचैन महसूस करें, आप थोड़ा सा भयभीत महसूस करें, लेकिन आपके लिए बहुत ज़रूरी है आपके अपनी वर्तमान परिस्थिति से बाहर निकलना। और आज की जो वर्तमान परिस्थिति जब आप बाहर निकलोगे, हो सकता है कि थोड़ा अनकन्वीनियंस लगे, लेकिन आप जो है इस चीज़ के लिए बहुत अच्छी ग्रोथ आपको भविष्य में मिलने वाली है। ये जो बदलाव है एक सकारात्मक बदलाव का सूचक है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 12 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है गोइंग विद द फ्लो. आपको कहा जा रहा है आज का दिन जो है एज यूजुअल है, कुछ विशेष आज के दिन में नहीं है। ऊर्जाएं जो हैं वो सामान्य ऊर्जाएं हैं, ऐसे में जैसा कुछ हो रहा है वैसा ही आप हासिल करें। बहुत अधिक आपको जो है आज अपनी ऊर्जा को ज़बरदस्ती एक्स्ट्रा वर्क करके अपनी ऊर्जाओं को वेस्ट नहीं करना है, बल्कि सही समय का सदुपयोग करें, उसके लिए अपनी ऊर्जाओं की सुरक्षा करें। इसके अलावा आप आज ऐसा कोई भी कार्य ना करें जिसमें कि आप बहुत ज़्यादा जल्दी किसी प्रकार के रिजल्ट की उम्मीद करते हो, जैसे कि कहीं पैसे का लेन देन है, किसी को किसी से उधार लेना देना, इन सब चीज़ों में थोड़ा सा आपको आज ध्यान देने की ज़रूरत है। विशेष तौर पर अगर आप शेयर आदि में कार्य, कार्य करते हैं तो वो सब में भी आज आपको मार्केट में बहुत सोच समझ के पैसा लगाना है, अवॉइड कीजिए इस तरह की चीज़ों को। और आज आप क्या करेंगे, सिंपली आपको आज पेशेंस के साथ, बड़ी ही सावधानी के साथ आज का दिन बिताना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं परमात्मा हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं मूलांक आठ के लिए 12 अगस्त 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है मूलांक आठ के लिए शेयरिंग का कार्ड है। आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। आज का दिन आप जो भी कुछ आपने प्राप्त किया है उसे लोगों के साथ आप बांटेंगे। जितना अधिक आप लोगों के साथ बांटेंगे उतना ही अच्छा है। तो हमारे को कहा भी जाता है कि अपनी आमदनी का दस परसेंट जो भाग है, जो हिस्सा है, हमें गुरु के कृपा के लिए और साथ ही साथ हमें जन कल्याण के लिए उसका उपयोग करना चाहिए। तो ठीक जिस प्रकार से हम धन को कमाते हैं उसी प्रकार से हम ज्ञान का भी अर्जन करते हैं, उसी प्रकार से हम टैलेंट का भी अर्जन करते हैं, तो उसे भी हमें लोगों के साथ जरूर बांटना चाहिए। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 12 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमें कहा जा रहा है, कंडीशनिंग का कार्ड है, लकी नंबर है आपका 8 और आपको कहा जा रहा है आपके आसपास की जो परिस्थिति है आ, उसकी वजह से आपने अपना टैलेंट जो है उसको आप पहचान नहीं पा रहे हैं। अपने आप को आपने बहुत सारी सिचुएशंस में बांध रखा है, शर्तों में बांध रखा है, जैसे कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, मैं ये नहीं कर सकती, मैं वो नहीं कर पा रही क्योंकि परिस्थिति ऐसी है, परिस्थिति वैसी है। तो कहीं ना कहीं आपको डिवाइन गाइड कर रहे हैं कि परिस्थिति किसी भी प्रकार से विपरीत हो सकती है, लेकिन आपका जो टैलेंट है वो तो वैसा ही रहेगा। तो अपने टैलेंट को पहचानिए, अपने कार्य को पहचानिए, अपनी क्षमताओं को पहचानिए और इस परिस्थिति से ओवरकम कीजिए। उसके लिए आपकी जो इनर विजडम है, एक आपकी विल पावर है, वो आज आपके काम आने वाली है। तो जितना ज़्यादा खुद को मजबूत रखेंगे उतना ज़्यादा ओवरकम कर पाएंगे। आप अगर आज के दिन जो है हनुमान बाहुक का पाठ करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, हमेशा स्वस्थ रहें, हमेशा हंसते रहें। दोस्तों, आप हमारे कार्यक्रम को जो इतना प्रेम और सम्मान देते हैं, पूरी टीम उसके लिए आपका हमारा शुक्रिया अदा करती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।